गुड मॉर्निंग स्टूडेंट पिछले वीडियो में हमने आपको चैप्टर टेन के सात श्लोक पढ़ाए थे। आज हम उसी के आगे रिपीट करेंगे। आठवां श्लोक देखिए। विद्या विवादाय धनम मदाय, शक्ति परेशान परिपीड़नाय, खलस्य साधो विपरीतम एतत्, ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। इसमें बताया गया है कि जो दुर्जन लोग होते हैं और सज्जन लोग होते हैं, उनके स्वभाव में क्या अंतर है। जो दुर्जन लोग होते हैं, वो अपनी विद्या का प्रयोग विवाद के लिए करते धन का प्रयोग घमंड के लिए और शक्ति का प्रयोग दूसरों को पीड़ा पहुँचाने के लिए, कष्ट पहुँचाने के लिए करते हैं। जो दुर्जन लोग होते हैं, वो दुर्जन लोग जो होते हैं, वो अपनी विद्या का प्रयोग विवाद के लिए, धन घमंड के लिए, शक्ति दूसरों को परेशान करने के लिए करते हैं। जबकि सज्जन लोग होते हैं, उनका स्वभाव बिल्कुल इसके विपरीत होता है। सज्जनों की विद्या ज्ञान के लिए, धन दान के लिए और शक्ति दूसरों की रक्षा के लिए होती है। सज्जनों का स्वभाव बिल्कुल विपरीत होता है। सज्जनों का विद्या, सज्जनों की जो विद्या होती है वो ज्ञान के लिए, उनका धन दान के लिए और शक्ति दूसरों की रक्षा के लिए होती है। समझ में आ गया बेटा? जो इस श्लोक में दुर्जनों व सज्जनों के स्वभाव के बारे में बताया गया है, दुर्जनों की विद्या विवाद के लिए, धन घमंड के लिए और शक्ति दूसरों को पीड़ा पहुँचाने के लिए होती है, जबकि इसके ठीक विपरीत सज्जनों का स्वभाव होता है। सज्जनों की विद्या ज्ञान के लिए, धन दान के लिए और शक्ति दूसरों की रक्षा के लिए होती है। नाइन श्लोक, खले ससर्पे मात्राणी पर छिद्राणी पश्यति, आत्मनो विल मात्राणी पश्यनपि न पश्यति। खल मतलब दुर्जन। दुर्जन व्यक्ति, दुष्ट व्यक्ति जो होते हैं, वो दूसरों के सरसों के समान छोटे से दोषों को भी देख लेते हैं। अपने सरसों का बीज देखा उनको छोटा होता है तो दूसरों के छोटे छोटे दोषों को भी निकाल लेते हो। लेकिन स्वयं के बील के फल के समान, बील मात्रा नहीं, बील के फल के समान बड़े दोषों को देखते हुए भी नहीं देखते। मतलब अपनी बड़ी बड़ी कमियों को तो नहीं देखते, लेकिन दूसरों की छोटी छोटी कमियों को भी वो लोग देख लेते हैं। इसलिए कहा गया है जो दुर्जन लोग, दुष्ट लोग जो दुष्ट व्यक्ति होते हैं, वो दूसरों के सरसों के समान छोटे से दोषों को भी देख लेते हैं, लेकिन <laughs> अपने स्वयं के बील के फल के समान बड़े दोषों को देखकर भी नहीं देखते हैं। मतलब ये है कि दूसरों की छोटी छोटी कमियों को तो निकाल लेते हैं, लेकिन अपने बड़े से बड़े कमियों को, दोषों को देखकर भी अनदेखा कर लेते हैं। टेंथ।
शोका राति परित्राणम प्रीति विसर्भाजनम के रत्नम इदम दृष्टम सृष्टम मित्र मित्यक्षर द्वयम। इसमें कहा गया शोक होता है दुख। शोक रूपी शत्रु से बचाने वाला, रति मतलब शत्रु। शोक रूपी शत्रु से बचाने वाला, प्रेम और विश्वास का पात्र। प्रीति विश्वास लिखा ना, कहा होता है प्रेम और विश्वास। तो शोक रूपी शत्रु से बचाने वाला, प्रेम और विश्वास का पात्र मित्र। इन दो अक्षरों से मिलकर बना हुआ ये रत्न किसके द्वारा बनाया गया? मित्र दो अक्षरों से मिलकर बना ना, मी और त्रय। तो कहा गया है, शोक रूपी शत्रु से बचाने वाला, प्रेम और विश्वास का पात्र मित्र मी और त्रय, इन दो अक्षरों से मिलकर बना हुआ ये रत्न किसके द्वारा बनाया गया? इसमें जो मित्र को अनमोल रत्न बताया गया है, मित्र को बताया गया अनमोल रत्न, और कहा गया है कि मित्र दुख रूपी शत्रु से हमें बचाता है और हमसे प्रेम और विश्वास का पात्र होता है वो, उससे हम अपनी मन की बात कह सकते हैं। तो प्रेम और विश्वास का पात्र होता है और दुख रूपी शत्रु से बचाने वाला होता है। तो मित्र को अनमोल रत्न बताते हुए कहा गया है कि दुख रूपी शत्रु से बचाने वाला, प्रेम और विश्वास का पात्र मित्र मी और त्रय, इन दो अक्षरों से मिलकर बना हुआ ये रत्न किसके द्वारा बनाया गया? इलेवंथ है परोक्ष कार्य हंतारम प्रत्यक्ष से प्रियवादिनम। परोक्ष से मतलब पीठ पीछे, जो पीठ पीछे कार्य को बिगाड़ता है और सामने प्रियवचन बोलता है। जो पीठ पीछे कार्य को बिगाड़ता है, सामने प्रियवचन बोलता है, ऐसा मित्र उस घड़े के समान होता है जो नीचे से दूध से ऊपर से जहर से भरा हो। जो नीचे से जहर से ऊपर से दूध से भरा हो, तो ऐसे मित्र को छोड़ देना चाहिए। जो पीठ पीछे कार्य को बिगाड़ता है, सामने प्रियवचन बोलता है, ऐसा मित्र उस जहर से भरे घड़े के समान होता है जो नीचे से तो जहर से भरा होता है, ऊपर उसमें दूध का लेप होता है, तो ऐसे मित्र को छोड़ देना चाहिए। अनुकूले विदो देयम यत पुरिता हरि, प्रतिकूलो विदो देयम यत सर्व हर्षते। इसमें कहा गया है कि जो दान होता है ना, दान, दान को व्यक्ति को हर परिस्थिति में देना चाहिए, चाहे भाग्य उसके अनुकूल हो चाहे प्रतिकूल हो। तो ये कहा गया है कि भाग्य के अनुकूल होने पर दान देना चाहिए कि देने वाला ईश्वर है। भाग्य के अनुकूल होने पर दान देना चाहिए कि देने वाला कौन है, ईश्वर है। उसी प्रकार भाग्य के प्रतिकूल होने पर भी दान देना चाहिए, क्योंकि वही ईश्वर सब कुछ छीन लेगा। भाग्य के अनुकूल होने पर दान देना चाहिए क्योंकि देने वाला कौन है, ईश्वर है। अगर भाग्य आपके साथ है, आपके पास सब कुछ है, तो आपको दान देना चाहिए। और भाग्य के प्रतिकूल है तो भी दान देना चाहिए, क्योंकि वही ईश्वर सब कुछ छीन लेगा। तो इसमें दान को सर्वोपरि बताया गया है, सबसे ऊपर बताया गया है।
तेरवा, अहिंसा परमो धर्मस तथा अहिंसा परम तप है, अहिंसा परम सत्यम ये तो धर्म में परिवर्तित। इसमें बताया गया है कि अहिंसा ही सबसे बड़ा धर्म है, अहिंसा ही सबसे बड़ा तप है, अहिंसा ही सबसे बड़ा सत्य है और अहिंसा पर ही धर्म टिका हुआ है, अहिंसा से ही धर्म चलता है। तो अहिंसा को सबसे बड़ा धर्म बताते हुए कहा गया है कि अहिंसा ही सबसे बड़ा धर्म है, अहिंसा ही सबसे बड़ा तप है, अहिंसा ही सबसे बड़ा सत्य है और अहिंसा पर ही धर्म टिका हुआ है या अहिंसा से ही धर्म चलता है। फोर्टीन, आताइन आयन्ते हन्या देव विचार्यन ना आताइन वधे दोषो हंतु भवती कश्चन। इसमें कहा गया है कि आते आतंकी को आता हुआ देखकर, आतंकी आतंकी को आता हुआ देखकर उसे बिना विचार किए मार देना चाहिए, क्योंकि ऐसे आतंकी को मारने पर आप पाप के भागीदार नहीं बनोगे, आपको कोई किसी प्रकार का कोई भी दोष नहीं लगेगा। तो आतंकी को आता हुआ देखकर उसे बिना विचार किए मार देना चाहिए, क्योंकि ऐसे आतंकी को मारने पर कोई भी दोष का भागीदार नहीं होता। फिफ्टीन, गोपाल सांगी के कृष्ण रामो वानर सांगी के सदी भिक्षु को सांगी को बुद्धे महात्मनो ही सांगिका। मतलब गोपाल ग्वाले, कृष्ण मतलब कृष्ण, तो कृष्ण ग्वालों से संबंधित है, कृष्ण ग्वालों के संघ से संबंधित है। कृष्ण के चारों ग्वाल रहते थे ना, तो कृष्ण ग्वालों के संघ से संबंधित है। उसी प्रकार राम वानरों के समूह से संबंधित है, क्योंकि वानरों की सहायता से ही राम ने लंका पर विजय प्राप्त की थी। राम वानरों के समूह से संबंधित है। महात्मा बुद्ध सद भिक्षुओं से संबंधित है, महात्मा बुद्ध सद भिक्षुओं के समूह से संबंधित है। इसलिए कहा गया है कि महान लोग हमेशा संगठन प्रिय होते हैं, संगठन में ही कार्य करते हैं। कृष्ण थे ग्वालों के संघ से संबंधित है, समूह से संबंधित है। राम वानरों के संघ से संबंधित है। महात्मा बुद्ध सद भिक्षुओं के समूह से संबंधित है। इसलिए कहा गया है कि महान लोग होते हैं वो संगठन प्रिय होते हैं, वो हमेशा संगठन में ही मिलकर ही रहते हैं, वो संगठन में ही कार्य करते हैं। एक बार पुनः रिपीट कर रही हूँ, सबकी हिंदी ध्यान से सुनोगे आप लोग। देखिए आठवां, इस श्लोक में दुर्जनों व सज्जनों के स्वभाव के बारे में बताया गया है। दुर्जनों की विद्या विवाद के लिए, धन घमंड के लिए, शक्ति दूसरों को परेशान करने के लिए होती है, जबकि इसके विपरीत सज्जनों का स्वभाव होता है। सज्जनों की विद्या ज्ञान के लिए, धन दान के लिए, शक्ति दूसरों की रक्षा के लिए होती है। नाइन में बताया गया है कि जो दुर्जन लोग होते हैं, दुष्ट लोग होते हैं, वो दूसरों के सरसों के समान छोटे छोटे दोषों को भी देख लेते हैं, लेकिन स्वयं के बील के फल के समान बड़े दोषों को देखकर भी नहीं देखते हैं। दसवां, शोक रूपी शत्रु से बचाने वाला प्रेम और विश्वास का पात्र मित्र मी और त्रय, इन दो अक्षरों से मिलकर बना हुआ यह रत्न किसके द्वारा बनाया गया?
इलेवन, जो पीठ पीछे कार्य को बिगाड़ता है, सामने प्रियवचन बोलता है, ऐसा मित्र उस घड़े के समान है जो नीचे तो जहर से ऊपर दूध से भरा है, ऐसे मित्र को छोड़ देना चाहिए। ठीक है बेटा? जो पीठ पीछे कार्य को बिगाड़ता है, सामने प्रियवचन बोलता है, ऐसा मित्र उस घड़े के समान है जो नीचे जहर से ऊपर दूध से भरा हो, ऐसे मित्र को छोड़ देना चाहिए। बारहवें में दान को ऊपर बताया गया है, कहा गया है कि भाग्य के अनुकूल होने पर दान देना चाहिए कि देने वाला ईश्वर है, और भाग्य के प्रतिकूल होने पर भी दान देना चाहिए, क्योंकि वही ईश्वर सब कुछ छीन लेगा। अगर भाग्य आपके अनुकूल है, आपके सब कुछ है, आपको दान देना चाहिए, और भाग्य आपके प्रतिकूल तो भी आपको दान देना चाहिए। तेरहवा, इसमें अहिंसा को सबसे बड़ा धर्म बताया गया है। अहिंसा ही सबसे बड़ा धर्म है, अहिंसा सबसे बड़ा तप है, अहिंसा ही सबसे बड़ा सत्य है, और अहिंसा से ही धर्म चलता है, अहिंसा पर ही धर्म टिका हुआ है। फोर्टीन, आतंकी को आता हुआ देखकर बिना विचार किए मार देना चाहिए, क्योंकि ऐसे आतंकी को मारने पर कोई पाप का भागीदार नहीं होता। पंद्रवा, भगवान श्री कृष्ण ग्वालों के समूह से संबंधित है, भगवान श्री राम वानरों के समूह से संबंधित है, महात्मा बुद्ध सदभिक्षुओं से संबंधित थे, और इसलिए कहा गया है कि महान लोग हमेशा संगठन प्रिय होते हैं, वो हमेशा संगठन में ही रहते हैं, समूह में ही कार्य करते हैं। तो हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। आपको इन चैप्टर के पूरे पंद्रह श्लोक का अनुवाद आपको लर्न करना है, याद करना है। Thank you.